हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
मम्मी, पापा, आ, मुझे आप दोनों से कुछ बात करनी है।
क्या बात है बेटा, बोलो ना।
मुझे मुझे सिद्धार्थ से शादी नहीं करनी।
क्या?
साथ लग रहा है तुम्हें रिश्ता तोड़ना? बस कह दिया और हो गया, जुबान से बात निकली नहीं और रिश्ता खत्म।
आराम से अल्पा, आराम से, आराम से। अल्पा, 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 डॉक्टर ने कहा था ना अपना ख्याल रखने को।
मम्मी, तो
पानी पियो, पानी पियो।
क्या हुआ है मम्मी को? पापा, क्या हुआ है मम्मी को? आप क्या छुपा रहे हैं मुझसे? पापा प्लीज बोलिए ना, क्या बात है? क्या हुआ है मम्मी को?
हम नहीं चाहते थे कि तुम्हें कोई टेंशन हो।
टेंशन?
बेटा, तुम्हारी मम्मी दिल की मरीज है और डॉक्टर ने कहा है कि इनके दिमाग पर किसी भी बात का जोर नहीं पड़ना चाहिए।
आप दोनों ने इतनी बड़ी बात छुपाई मुझसे।
मुझे माफ करना बेटा, तुम्हारी माँ ने मना किया था।
मम्मी, मम्मी
छोड़ो मुझे, तुम्हें शादी नहीं करनी है ना, मत करो।
mummy, mummy, I am sorry. मैं मैं तो मजाक कर रही थी मम्मी। पता नहीं सुबह सुबह मैंने क्या सोचा। It was a stupid joke mummy. मैं मैं शादी करूंगी, मैं सिद्धार्थ से शादी कर लूंगी मम्मी। I am sorry, मैं सिद्धार्थ से शादी कर लूंगी।
सर, शरीर पर और कोई चोट या घाव का निशान नहीं है।
हाँ, लगता है इसका मुंह इस तकिए से दबाकर मारा है इसे।
हाँ सर, चेहरा पूरा लाल पड़ गया है।
सर पिछले छह महीने में दुल्हन का तीसरा खून है।
हाँ निखिल, लगता है कोई दुल्हनों को शादी के वक्त ही मार रहा है।
ये क्या हो गया मेरी बच्ची को? क्यों मार दिया किसी ने मेरी रिया को?
हम लोग भी वहीं पता करने की कोशिश कर रहे हैं। आप हमें ये बताइए कि आखिरी बार रिया को जिंदा किसने देखा था?
सर, हम दोनों उसके साथ आखिर तक थे
और हम रिया का मेकअप करके नीचे कुछ काम के लिए चले गए थे।
तब तक रिया बिल्कुल ठीक ठाक थी?
हाँ सर, वो बिल्कुल ठीक थी।
उसके बाद कमरे के अंदर किसी को जाते हुए देखा था?
सर, हम लोग तो शादी की तैयारी कर रहे थे, हमें नहीं मालूम कि उसके कमरे में कौन गया था।
हाँ सर, रिया की आंटी को मैंने उसके कमरे में जाते हुए देखा था।
हाँ सर, उन्होंने कहा था कि उन्हें रिया से कुछ जरूरी काम है।
कौन? रिया की आंटी कौन है?
नेहा। नेहा
कहाँ चली गई नेहा?
अभी तो यहीं थी।
घर में एक खून हुआ है, घर के सारे लोग यहीं पर हैं और नेहा कहीं चली गई। जरा देखो, ढूंढो कहाँ है वो।
आप आइए मेरे साथ।
कान की बाली। इशिता, जरा चेक करना, दुल्हन के दोनों कान में बाली है?
Yes sir.
Sir, sir ये कान की बाली मिली है।
कोई रिया की तो नहीं?
नहीं सर, रिया की नहीं।
ये
ये नेहा की है।
कहाँ मिली है?
सर, सर नेहा जी तो बाहर नहीं है।
सर यहाँ पे इस कारपेट के नीचे।
इस कारपेट के नीचे?
ओह नो, यहाँ नीचे कोई गिरा हुआ है। करण, एम्बुलेंस फोन करो जल्दी।
ये भगवान, ये सब क्या हो गया? रुकिए
रुकिए आप लोग।
नेहा, हे भगवान, ये सब क्या हो गया?
घाव देख के लगता है कि ये ऊपर से ही गिरी है।
और कहीं भी कोई चोट के निशान नहीं है सर।
तो हो सकता है नेहा जी को किसी ने खिड़की से धक्का दे दिया।
कुछ कह नहीं सकते निखिल। इस बॉडी की पोजीशन देखो, लाश इस दीवार खिड़की के एकदम नजदीक पड़ी है और ऐसा अक्सर तब होता है जब कोई खुदकुशी करने की कोशिश करता है। अगर किसी ने इसे धक्का दिया होता तो लाश दीवार से और दूर यहां पर कहीं पड़ी होती।
सर, रिया को मारने के बाद इन्होंने अपनी जान क्यों ली?
पकड़े जाने का डर। नेहा रिया के कमरे में गई, उसकी जान ली और उसके बाद उसे ऐसा लगा होगा कि उसने कोई गलत काम किया है, इसलिए खिड़की से नीचे कूद गई। या फिर ये नेहा किसी के दबाव में थी, किसी के कहने पे उसने रिया की जान ली और उसके बाद उसने खुदकुशी कर ली।
मगर सर, दबाव डाल कौन सकता है?
शादी के वीडियोस और फोटोग्राफ्स ले लो, शायद उनसे कुछ पता चल जाए।
सर, मर चुका।
ये भी नहीं बचा।
ये गाड़ी गेट से टकराई है और इन दोनों के सिर आगे यहाँ पे।
इनकी मेहंदी और चूड़ियां देखकर लगता है कि इनकी नई नई शादी हुई थी।
पूर्वी, एक काम करो, दोनों बॉडीज को चेक करो, देखो कोई और चोट का निशान या घाव है क्या। पंकज, गाड़ी को सही से चेक करो, देखो कोई सुराग मिलता है क्या।
सर।
अच्छा, अब ये बताइए कि एक्सीडेंट हुआ कैसे, ये गाड़ी यहाँ टकराई किससे?
साहब, मेरी बगल में पान की दुकान है साहब। एकाएक मेरी नजर गाड़ी पे गई साहब। एकाएक गाड़ी आड़ी टेढ़ी आड़ी टेढ़ी चल रही थी साहब। मुझे खुद भी नहीं समझ में आ रहा था गाड़ी को हो क्या गया है।
लगता है सर गाड़ी ड्राइवर के कंट्रोल में नहीं थी।
हाँ सर, मैंने भी देखा था।
अच्छा, याद करने की कोशिश कीजिए कि एक्सीडेंट से कुछ वक्त पहले इस गाड़ी के आगे पीछे कोई गाड़ी थी या कुछ अजीब चीज जो याद हो।
सर, एक गाड़ी चल रही थी उसके आगे, लेकिन सर वो तो बहुत दूर थी।
Okay
sir.
हाँ
सर, सर पर लगी चोट के अलावा शरीर पर और कोई चोट का निशान नहीं।
अच्छा
सर, गाड़ी के चारों टायर बराबर हैं और ब्रेक में भी कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही है।
अगर गाड़ी पूरी तरह से सही है तो फिर गाड़ी आड़ी टेढ़ी क्यों चल रही थी?
निखिल, पॉज करो, रिवाइंड करो और फिर वहां से प्ले करो जहां पर वो पेंट्री बॉय रिया की आंटी को सॉफ्ट ड्रिंक दे रहा है। ये पेंट्री बॉय ये इतनी देर तक क्या कर रहा है रिया की आंटी के पास?
सर ये तो नैपकिन की तरफ देख के कुछ पढ़ने की कोशिश कर रही है।
इस पेंट्री बॉय का पता लगाना पड़ेगा। पेंट्री बॉय।
लेकिन सर इस पेंट्री बॉय की शक्ल तो दिखाई नहीं दे रही है, इस तक पहुंचेंगे कैसे?
काम करो निखिल, पॉज करो और उस पेंट्री बॉय के हाथ पर जूम करो। है ना, उस पेंट्री बॉय के हाथ पर निशान है ना, हा? पहुंच जाएंगे इसके पास।
Thank you यहाँ आने के लिए। मुझे लगा था तुम अब भी मुझसे बहुत नाराज हो। सिद्धार्थ, पिछले कुछ दिनों में जो कुछ भी हुआ उसके लिए I am very sorry.
I am sorry too. मैंने भी कुछ ज़्यादा ही ओवर रिएक्ट कर दिया था उस दिन।
नहीं, तुम सही थे, मैं गलत थी।
एक बार सीआईडी ऑफिसर ने एक आम लड़की की तरह सोचो, दिल का इस्तेमाल करो, उसकी आवाज सुनो।
मेरे दिल में तो एक ही इंसान का नाम गूंजता रहता है।
श्रेया, मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ अगर तुम बुरा ना मानो तो?
पूछो।
दया और तुम्हारे बीच में कुछ है क्या?
तुम्हारी मम्मी दिल की मरीज है।
नहीं, मेरे और दया सर के बीच कुछ भी नहीं है। वो मेरे सीनियर हैं बस। लेकिन अब से मेरी ज़िंदगी में हमारा ये रिश्ता सबसे इम्पोर्टेंट है।
मगर ये रिश्ता मेरे लिए हमेशा इम्पोर्टेंट था, इम्पोर्टेंट है और इम्पोर्टेंट रहेगा। इसलिए मैंने कुछ सोचा है इस रिश्ते को और मजबूत बनाने का।
क्या?
सगाई। क्या हुआ श्रेया, तुम तैयार नहीं हो? कोई बात नहीं, तुम्हें जितना समय चाहिए तुम उतना समय ले सकती हो, लेकिन अपना डिसीजन मुझे ज़रूर बता देना,
सिद्धार्थ, कब करनी है सगाई?
जितना जल्दी हो सके।
डेट फिक्स करके मुझे बता देना।
एक मिनट वैभव, इसके चेहरे पर दोबारा इसे स्कैन करो, नाक के एरिया के आसपास। होल्ड। ये बात है, एक मिनट। ओह, ये बात है। वैभव, एक काम करो, उस लड़की के चेहरे पर भी स्कैन करो, नाक के एरिया के आसपास। होल्ड। ये बात है।
क्या बात है सारुण के? हैं?
बॉस, इन दोनों की मौत जहर की वजह से हुई है। इन दोनों की नाक के अंदर जहर के ट्रेसेस हैं। देखो, ये देखो।
यार, नाक में जहर ये कैसे हो सकता है सालुंखे?
और साहब, क्योंकि इनकी कार में से तो हमें जहर जैसी कोई चीज नहीं मिली,
और ना ही इनके पर्स या इनकी पॉकेट में कुछ भी नहीं।
नाक में जहर आया कहां से होगा? गया कहां से इनके नाक में जहर?
जहर कार में ही था।
कार में था।
लेकिन सर, कार के अंदर हवा में जहर कहां से आ सकता है, जबकि दरवाजे खिड़की सब बंद थे? तो फिर
एक रास्ता है। ये रंग चेंज हो गया। जहर यहां था बॉस। कार के खिड़की दरवाजे बंद थे, वेंट से जहरीली हवा बाहर आई। इन लोगों ने सांस ली, सांस के जरिए जहर इनके फेफड़ों तक पहुंचा। दोनों का दम घुटने लगा और इसी वजह से हस्बैंड कार को संभाल नहीं पाया और एक्सीडेंट हो गया।
सर, ये तो वाकई चौंका देने वाली बात है कि कोई कार के ए सी में जहर लगाएगा।
हाँ, मगर किसी ने तो लगाया है ना जहर कार के ए सी में, किसी ने तो लगाया।
जल्दी करो फौरन, और इस बार कोई गड़बड़ की ना तो तुम्हारी छुट्टी कर दूंगा, समझे?
अरे सुनिए, इस गैराज का मालिक कौन है?
जी कहिए।
हमें आपसे थोड़ी पूछताछ करनी थी।
पूछताछ? मुझसे? किस बारे में? और आप लोग?
हम लोग सी I D से।
सी I D?
आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं। आप याद करके हमें बताइए कि दो दिन पहले विनी जी की गाड़ी यहाँ आई थी, G H Y eight seven six nine servicing के लिए।
जी हाँ सर, गाड़ी तो आई थी। उनका ड्राइवर मुन्ना लेकर आया था। शुरू से उनकी गाड़ी हम ही सर्विस करते हैं।
कितना टाइम लगा था सर्विसिंग में?
यही करीब ढाई तीन घंटे लगे होंगे बस।
गाड़ी में कुछ और भी खराबी थी?
नहीं मैडम, और तो कुछ खराबी नहीं थी।
अच्छा, गाड़ी की ए सी की सर्विसिंग भी आप ही ने की थी?
नहीं सर, ए सी सर्विस नहीं किया था।
इंटरेस्टिंग। आप ये बताइए कि गाड़ी कितने बजे आई और सर्विसिंग के बाद गैराज से कितने बजे निकली थी?
सर यही करीब बारह बजे के आसपास आए थे और तीन बजे के आसपास सर्विस करवा के ले गए थे।
तीन बजे?
जी।
सर, मगर विनय के पिताजी ने तो कहा था कि वो छह बजे घर पहुंच गए थे।
पंकज, ये गैराज उनके घर से चार किलोमीटर दूर होगा लगभग, तो कोई जैसे भी गाड़ी चलाए उसे बीस मिनट या आधे घंटे में घर पहुंच जाना चाहिए था, तीन साढ़े तीन बजे तक।
हाँ सर, और इस रोड पे तो ट्रैफिक भी नहीं होता है।
इसका मतलब ये सब मुन्ना का किया धरा है?
हो सकता है पूर्वी।
हेलो, क्या? ठीक है सर, मुन्ना का पता चल गया।
ना जाने तुम लोगों को भागने का इतना शौक क्यों है।
नहीं नहीं साहब, मुझे छोड़ दीजिए, मैंने कुछ नहीं किया है।
तुमने क्या क्या किया है और क्या नहीं सब जानते हैं हम। अब साफ साफ बताओ, तुमने विनय की गाड़ी के एसी में वो जहर क्यों लगाया?
सर, सर वो मुझसे किसी ने जबरदस्ती ये काम करवाया था।
कौन था वो?
मैं उसे नहीं जानता हूँ, मैंने उसे पहले कभी नहीं देखा था। उसने मुझे कुछ पैसे दिए और एक छोटी सी बोतल देते हुए कहा कि इसे गाड़ी के एसी में लगा देना।
बोतल में बोतल में क्या था पूछा नहीं?
पूछा था ना, पर उसने कहा कि तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं है। जब मैंने उसकी बात मानने से मना कर दिया तो उसने मुझे धमकी देते हुए कहा कि वो मेरे पूरे परिवार को खत्म कर देगा। मैं डर गया था साहब।
तुमने उस आदमी का चेहरा देखा?
नहीं सर, नहीं। कहाँ चढ़ा हुआ था उसकी गाड़ी का? हाथ देखा था मैंने उसका।
उस हाथ पे कोई निशान था?
हाँ सर, हाँ, यहाँ पर एक निशान था।
गाड़ी का नंबर तो देखा होगा।
नहीं। हाँ, हाँ सर, हाँ हाँ हाँ।
क्या?
निकलते वक्त उसने ड्राइवर से ये कहा था कि गाड़ी मीरपुर की तरफ ले चलो।
सर,
हाँ
सर जिन दुल्हनों को अब तक मारा गया है उनमें एक चीज कॉमन मिली है।
वो क्या?
सर, लड़कियों के परिवार वाले पंद्रह से बीस साल पहले दीनापुर नाम के गांव में रहते थे।
दीनापुर?
हाँ सर।
है कहाँ ये दीनापुर गांव?
सर मुंबई से बाहर एक छोटा सा गांव है।
हाँ
सर, इसका मतलब खूनी उन्हीं लड़कियों को मार रहा है जिनके परिवार वाले दीनापुर से जुड़े हुए थे कभी ना कभी।
बीस साल पहले ना गांव की दो लड़कियों का कुछ गांव वालों ने शादी के मौके पे ही मार दिया था।
ऐसा क्या किया था उन लड़कियों ने?
प्यार किया था। अरे उनके घर वाले तो शादी के लिए तैयार भी हो गए थे, पर कुछ गांव वालों को ये मंजूर नहीं था। उनका कहना था कि शादी से गांव का माहौल बिगड़ता है।
अच्छा, कौन लोग थे जिन्होंने इन लड़कियों को मारा?
गांव के ही पंद्रह बीस लोग थे, पर उन दो लड़कियों को मारने वाले तो चार पांच लोग ही थे। उनके नाम थे एक तो संग्राम, एक महात्म, एक विवेश, अवतार और एक गोरधन। ये लोग थे।
सर इनमें से तो चार परिवार की बेटियों का खून हो चुका है।
हाँ लेकिन अच्छा, ये इन लड़कियों के परिवार वाले क्या अभी भी इस गांव में हैं?
लड़कियों के माँ बाप तो इस सदमे से गुजर गए। लड़कियों का एक भाई था सात आठ साल का, चेतन, पता ही नहीं कहाँ चला गया वो।
अब तक तो वो सत्ताईस अट्ठाईस साल का हो गया होगा। खून उसी ने तो नहीं किया? मुझे ये एक फोटो है जिसका चेहरा नहीं, लेकिन इसके हाथ पे ये कटे हुए का निशान है।
ये तो चेतन ही हो सकता है। जब लड़कियों की शादी हो रही नहीं थी ना, तब तलवारें चली थी। वो अपनी बहनों को बचाने गया और तलवार उसके हाथ पर लगी थी, तभी ये निशान हुआ था।
तो इसका मतलब खूनी इनका भाई ये चेतन ही है।
चेतन है वो खूनी जिसने दीनापुर की उन चार लड़कियों का खून किया। बदला लिया उसने अपने दोनों सगी बहनों के खून का बदला लिया।
सर, हमारी जानकारी के हिसाब से उन सगी की बहनों के खून में पांच लोगों का हाथ था, जिनमें से चार की बेटी को तो वो अपना शिकार बना चुका है सर।
और सर अगर इस पांचवें परिवार में कोई बेटी है तो एक खूनी उसको अपना अगला शिकार जरूर बनाएगा।
हाँ, अवतार है ना, महात्म, विशेखा, गुरदान, संग्राम। चार परिवार की बेटियों को तो वो मार चुका है, बचा है एक परिवार।
सर?
हाँ काबिल, पता चला खूनी मीरपुर क्यों गया था?
नहीं सर। सर पर यह पता चला है कि मीरपुर में एक सामूहिक शादी होने वाली है, जिसमें से एक दुल्हन के माँ बाप बीस साल पहले दीनापुर में रहते थे।
मतलब दीनापुर के परिवार की बेटी की शादी अब मीरपुर में है? तो क्या ये परिवार अब मीरपुर में रहता है?
यस सर, ये परिवार वहीं रहता है।
कौन सा परिवार है ये?
सर, लड़की के पिताजी का नाम गुरदान है।
गुरदान, गुरदान का परिवार। गुरदान की बेटी की शादी मीरपुर में, तो फिर अब चेतन जरूर आएगा मीरपुर गुरदान की बेटी को मारने के लिए।
सब लोग अलर्ट रहना, हाथ पे नजर रखना, हाथ पे, उसके हाथ पे कुछ निशान है ना। <laughs> और कितना टाइम है आप लोगों को अभी?
बस पाँच मिनट।
सब कुछ ठीक है?
बाकी जल्दी है, थोड़ा जल्दी। <laughs> अरे भाई साहब।
हाँ भाई साहब।
कोई खबर?
अब कोई खबर नहीं सर।
अलर्ट रहना, अलर्ट।
कैसी हो बेटी?
सब ठीक है?
हाँ सर, अब तक तो कोई गड़बड़ दिखाई नहीं दे रही है।
तारिका, तारिका, हेलो तारिका, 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 तारिका,
तारिका,
तुम ठीक हो? हैं तारिका,
हाँ मैं मैं ठीक हूँ।
ये सब कैसे हुआ? हैं?
हाँ, एक औरत आई, उस, उसने घूंघट पहना हुआ था। मैंने उससे पूछा कि बाहर सब कुछ रेडी है, तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। फिर उसने एकदम से बड़ा खंजर निकाला, मेरे पे हमला करने की कोशिश की। मैं अपनी मैं अपने आप को बचाने के लिए भागी, मेरा पैर फिसल गया और उसके बाद मुझे कुछ नहीं याद है।
कुछ नहीं, ये सब हमारा ध्यान भटकाने की कोशिश की गई है। घूंघट के अंदर वो खूनी ही था।
श्रेया, तुम ठीक तो ना?
हाँ सर, मैं ठीक हूँ। क्या हुआ?
वो तारिका पे हमला हुआ है। हाँ, वो खूनी यहीं कहीं है और वो औरत के भेष में भी हो सकता है, इसलिए सावधान रहना।
सर
एसीपी साहब का फोन। हेलो, हाँ सर, हाँ सर, हम तैयार हैं। हाँ, उन तीनों लड़कियों की जगह पे हमने तारिका, पूर्वी और श्रेया को बिठा दिया सर। और वो वो खूनी भी यहाँ है सर। हाँ, हम उसे पकड़ लेंगे सर। हाँ सर, ठीक है, मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूँगा। Okay sir. Shreya, Shreya, Shreya कहाँ चली गई? श्रेया,
दया वहीं रुक जा, वरना ये लड़की आज काम से जाएगी।
दुल्हन को बचाने आया ना तू? अब पहले इसे मारूंगा, फिर तुझे भी इसके पास भेज दूंगा। दुल्हन के साथ दहेज में एक और शहीद।
तुम कुछ नहीं कर पाओगे, मैं इसे यहां से लेके जाऊंगा।
तेरी आंखों के सामने मारूंगा इसे।
वैसे तुम्हारा प्लान नाकाम हो चुका है। ये तेरा शिकार नहीं है, सीआईडी ऑफिसर है, समझा?
इंस्पेक्टर श्रेया,
तुम?
कैसा लगा हमारा खेल?
ये लड़की बदल कैसे गई?
चेतन साहब, लड़की तो हमने सही उठाए थे, पता नहीं कैसी चेंज हो गई है।
मैं तुम दोनों को नहीं छोड़ूंगा। मेरा प्लान बर्बाद किया तुम दोनों ने, अब तुम्हारे साथ खून का खेल खेलूंगा मैं।
तेरा सपना धरा का धरा रह जाएगा चेतन। तू जानता नहीं है किससे उलझ रहा है।
सीआईडी से ना, दया से ना, इसे इसकी औकात दिखाऊंगा मैं आज। असली दुल्हन को गायब किया था ना तूने, अब तू दुल्हन बनकर दिखा और ले जा अपनी श्रेया को अपने साथ, अपनी सीआईडी वाली दुल्हन को। औरत मर्द की ताकत भी होती है और कमजोरी भी। क्यों दया? बनेगा ना दुल्हन, बचाएगा ना अपनी सीआईडी वाली दुल्हन को?
श्रेया को छोड़ दो, छोड़ दे श्रेया को। ए,
आगे मत बढ़ दया, ऐसा कुछ मत कर दया जिसके लिए तुझे जिंदगी भर पछताना पड़े। मैंने कहा ना, तू दुल्हन बनकर दिखा, हम इसका वीडियो शूट करके पूरी दुनिया को दिखाएंगे। फिर ले जा अपनी इस दुल्हनिया को। नहीं।
ए, एक मिनट, अब मैं तैयार हूं।
नहीं सर, सर नहीं सर, आप जाइए यहाँ से सर, प्लीज प्लीज सर।
नहीं, ये ये, ये चाकू हटा गर्दन से, गर्दन से चाकू हटा। मैं तैयार हूं।
नहीं सर, सर प्लीज सर, आप यहाँ से चले जाइए सर प्लीज।
नहीं श्रेया, तुम्हें लिए बिना मैं यहां से नहीं जाऊंगा।
अरे ये तो बसंती और वीरू का याराना है, अब तो और मजा आएगा। बनाओ इस दया को दुल्हन, पहनाओ इसे चूड़ियां और दिखाओ इसका तमाशा सारी दुनिया को।
अरे दुल्हनिया, जरा अपना चेहरा तो दिखा। अरे वाह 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 दुल्हनिया वाह। वाह भाई वाह वाह वाह, क्या बात। ऐसी दुल्हन तो मैंने आज तक नहीं देखी, लेकिन आज पूरी दुनिया देखेगी तुझे। तेरे इस तमाशे का वीडियो घर घर में देखा जाएगा और तू शर्म से डूब कर मर जाएगा।
गलत गलत कहा तुमने। मुझे शर्म नहीं, गर्व हो रहा है कि आज मैं उस मां के रूप में हूं जिसने इस दुनिया को जन्म दिया, उस बहन के रूप में हूं जो हर भाई की ताकत होती है, उस बेटी के रूप में हूं जो इस दुनिया के साथ कदम से कदम मिला के चलती है। औरत कमजोरी का नाम नहीं, ताकत का नाम है, शक्ति का नाम है, साहस का नाम है।
अरे भाई देखो, ये दुल्हन तो डायलॉग भी बोलती है और अब ये नाचेगी भी। क्यों बसंती? आ, आ, सॉरी, दयावंती, दयावंती नाचेगी ना अपने इस वीरू, सॉरी, अपनी श्रेया को बचाने के लिए। हा?
<laughs> नाचेगा तो अब तू अपने इन साथियों के साथ मिलकर, क्योंकि बैंड बजाने के लिए सीआईडी वाले आ गए। जरा पीछे मुड़ के देख।
सीआईडी?
सीआईडी ऑफिसर आ गए। आग आग से खेलोगे जल जाओगे। कोई होशियारी नहीं। कर नीचे, इधर रख, इधर रख।
जी तो करता है सबको यहीं गोली मार दूं और केस खत्म, पर क्या करें, हमें ये सिखाया नहीं गया है। पकड़ो
तेरी तो।
abhijeet, कोई बीच में नहीं आएगा।
तुझसे हाथ लगाएगा? हाँ? हाथ लगा के दिखा। दिल तो करता यहीं गाड़ दूं, लेकिन दोस्त ने मना किया है।
तुझे औरत की ताकत देखना है ना? हा? अब ये मेहंदी का हाथ तुझे हमेशा याद रहेगा।
क्यों खेल रहा था मासूम दुल्हनों को मारने का घिनौना खेल?
मैं मैं उन पांच परिवारों की लड़कियों को मार रहा था जिनकी वजह से मेरी दोनों बहनें अपनी शादी के मंडप में मारी गई। उनकी डोली नहीं, अर्थी उठी थी, अर्थी उठी थी हमारे घर से।
सबको मारा मैंने, बस ये आखिरी तुम लोगों की वजह से बच गई है।
पाप का घड़ा भर गया था तुम्हारा। कानून की मदद लेने के बजाय खुद कानून हाथ में लिया। सिर्फ फांसी होगी तुम्हें, फांसी।
श्रेया ठीक तो है ना?
नहीं, बिल्कुल ठीक है।
जख्म ज्यादा गहरे तो नहीं?
नहीं, ज़्यादा गहरा नहीं है, लेकिन फिर भी जख्म को भरने में थोड़ा वक्त लगेगा। खून भी ज़्यादा निकल चुका है तो थोड़ी कमजोरी रहेगी, बट don't worry, आप उन्हें घर ले जा सकती हैं।
Excuse me.
Shreya, तब तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी?
मैं ठीक हूँ सर।
वो मैं I am sorry, तुम्हारी इस हालत का जिम्मेदार मैं हूँ।
प्लीज ऐसा मत कहिए, आपकी कोई गलती नहीं थी सर। सर मुझे मुझे आपसे कुछ कहना है,
हाँ बोलो।
समझ नहीं आ रहा कैसे कहूँ, लेकिन मैंने मैंने फैसला कर लिया है। I am sorry sir, मैं जानती हूँ कि मेरे इस फैसले से आपको बहुत हर्ट हो सकता है, लेकिन मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है।
श्रेया, श्रेया तुम ठीक तो हो?
मैं ठीक हूँ सिद्धार्थ।
मुझे अभी अभी पता चला, मैं तो घबरा गया था। चलो मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर देता हूँ। श्रेया।
ये कहानी तो खत्म हो गई abhijeet.
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.